Hello friends, welcome to Sleepy Classes. Guys आज हम डिस्कस करेंगे मॉडर्न history से रिफॉर्मिज्म एंड रिवाइवलिज्म। गाइस ये पार्ट सेकंड है। पार्ट फर्स्ट मैं ऑलरेडी डिस्कस आप लोगों के साथ कर चुका हूँ। पार्ट फर्स्ट में मैंने आपको बताया था बहुत सारे रिफॉर्म्स के बारे में, like as education reform, child marriage, polygamy, and यहाँ पर हमने डिस्कस किया था जो कास्टिज्म को लेकर रिजिडिटी थी। तो चलिए गाइस आज भी हम बहुत सारे रिफॉर्म्स एंड रिवाइवलिज्म के बारे में डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन। फर्स्ट है पंडित ईश्वर चंद विद्यासागर। ये एक तरह के रिफॉर्मिस्ट थे और इनके द्वारा क्या-क्या रिफॉर्म लाए गए। सबसे पहला इनके द्वारा रिफॉर्म लाया गया था एजुकेशन को लेकर। ये चाहते थे कि जो वुमेन्स हैं उनको प्रॉपर एजुकेशन मिले और जो नॉन ब्राह्मण्स हैं, अब देखिए मैं आपको बताता हूँ, पहले यहाँ पर वर्ण सिस्टम चलता था, ब्राह्मण्स, क्षत्रिय, वैश्यास, शूद्र। अब जो ब्राह्मण से सिर्फ उनको ही संस्कृत की एजुकेशन मिलती थी, बाकी किसी को संस्कृत की एजुकेशन ऐसा सच मिलती नहीं थी, शूद्र को तो बिल्कुल नहीं मिलती थी। जो पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर थे उन्होंने यहाँ पर एक रिफॉर्म लेकर आए कि सभी को यहाँ पर संस्कृत की एजुकेशन मिलनी चाहिए और एक एजुकेशन बेसिस के आधार पर कास्टिज्म सिस्टम हो, ना कि पहले से ही यहाँ पर डिसाइडेड हो कि आप ही संस्कृत पढ़ सकते हो, आप नहीं पढ़ सकते, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और डेट्स वाई ये जो रिफॉर्म लेकर आए थे ना कि कोई भी यहाँ पर संस्कृत पढ़ सकता है और वुमेंस को ये एजुकेशन सिस्टम मिलना चाहिए, इसीलिए इनको टाइटल दिया गया था विद्यासागर का। और एक जो डलहौजी के द्वारा एक्ट पास किया गया था, हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट, इसके फेवर में थे ये और फर्स्ट पर्सन थे जो फेवर में आए थे। और इन्होंने यहाँ पर एक बिल भी पास करवाया था ब्रिटिशर्स से, याद रखना, first age of consent act. और ये पूछ लिया जाता है कब पास करवाया था, एटीन सिक्सटीज़ में। और इस बिल में हुआ क्या था कि मिनिमम जो शादी की एज है वो दस साल की होनी चाहिए। अब देखिए दस साल की एज उस टाइम ये भी बहुत होती थी। इसको बाद में 1891 के आसपास 12 साल कर दिया गया था, फिर 1925 के आसपास ये 13 साल कर दिया गया था। आज की डेट में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से ये 18 साल गर्ल्स के लिए है, बॉयज़ के लिए है 21। लेकिन हमारे देश के जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं वो चाहते हैं कि इक्वालिटी तभी आएगी जब इक्वल लॉ हो, इक्वल एक्ट में मतलब सभी चीज़ें इक्वली लिखी हो। गर्ल्स की एज भी यहाँ पर 21 होनी चाहिए शादी के लिए, है ना। और 18 साल की उम्र में ऐसा कोई एजुकेशन मिलती नहीं है जिससे आप फ्यूचर बना सकें। मुझे ऐसा लगता है आई थिंक ट्वेल्थ ही पास हो पाएगी या मैक्सिमम फर्स्ट ईयर होगा कॉलेज का। तो चलिए, तो एजुकेशन के लिए ये बहुत सारे रिफॉर्म लेकर आए थे, डेट्स वाई इनको टाइटल दिया गया था विद्यासागर का। चलिए उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं ज्योतिराव फूले। अच्छा एक चीज़ याद रखना, ये पोलीगेमी के भी एंगेज थे। पोलीगेमी क्या होता है मैंने कल भी आपको बताया था, आज भी फिर बता देता हूँ। जो मुस्लिम्स थे वो यहाँ पर मल्टीपल मैरिजेस करते थे, उसके एंगेज थे। चलिए, तो ज्योतिराव फूले, जब भी आप ये नाम सुनेंगे आपको याद होना चाहिए इनको क्या कहा जाता था, father of Indian social revolution. मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, और ये भी कास्टिज्म सिस्टम के अंगेज थे, ये चाहते थे कि सभी को एजुकेशन सिस्टम मिले। और इनकी जो वाइफ थी उन्होंने फर्स्ट स्कूल ओपन किया था गर्ल्स के लिए पूना में 1851। इनकी वाइफ का नाम था ज्योतिबा फुले। और ज्योतिबा फुले से कौन से पर्सन इंस्पायर्ड थे, ये क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाता है, थॉमस पेन। और जो कास्टिज्म सिस्टम है उसके ये कम्प्लीटली अंगेज थे। और सोशल इकोनॉमिक इन इनक्वालिटीज़ जो मतलब बेसिकली हमारे जो वर्ण सिस्टम है ना, इसका जो रिजिडिटी स्ट्रक्चर था उसके एंगेज में बहुत सारे रिफॉर्म्स आए, ये भी उन्हीं में से एक था। अब यहाँ पर जब शूद्र थे इनको एजुकेशन सिस्टम नहीं मिलती थी और इक्वली ट्रीट नहीं करा जाता था, अनटचेबिलिटी थी यहाँ पर, तो इसको लेकर ये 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 भी एक रिफॉर्म लेकर आए थे ज्योतिराव फुले। डेट्स वाई इनको कहा जाता था father of Indian social revolution. और इन्होंने एक समाज की फाउंडेशन की थी, याद रखना, सत्य शोधक समाज। और इसका साल भी आपको याद होना चाहिए, 1873। इसको इंग्लिश में कहा जाता था ट्रूथ सीकर्स सोसाइटी। और इनके बारे में आपको कंप्लीट नॉलेज मिलेगी, एक मराठी बुक है गुलामगिरी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं थियोसोफिकल सोसाइटी। अब ये जब भी आप सुनते होंगे तो एक ही नाम आपको याद आता होगा, एनी बेसेंट का। जो वन डे एग्जाम होते हैं उसमें बस हम यही याद रखते हैं कि हमारे इंडिया में या फिर प्रेसिडेंट कौन थे थियोसोफिकल सोसाइटी की, तो एनी। लेकिन इसका आपको कंप्लीट मैं बताता हूँ, जितना आपको याद रखना है बस उतना ही बताऊंगा। देखिए इसको फाउंड किया गया था 1875 में। इसके फाउंडर थे मैडम एच पी ब्लावस्काई, एक रशियन लेडी थी, और एक थे हेनरी स्टील ऑलकॉट, ये अमेरिकन थे। अब इनका मेन एम क्या था, मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि जो ब्रदरहुड है, यूनिवर्सल ब्रदरहुड, वो यहाँ पर मेंटेन रहे। और ये तभी मेंटेन रहेगा जब हम काफ़ी सारे रिलीजन, तीन रिलीजन को एक साथ लेकर आए, हिंदुइज्म, बुद्धिस्ट और एक था ज़ोरोएस्ट्रियन। और कोई भी भेदभाव ना हो, डिस्क्रिमिनेशन ना हो रेस को लेकर, कलर को लेकर, तभी प्रमोट कर पाएंगे हम यूनिवर्सल ब्रदरहुड। और इंडिया में कब इसका हेडक्वार्टर ओपन हुआ था, 1882 में मद्रास में। और एनी बेसेंट कब प्रेसिडेंट बनी थी, याद रखना, जब डेथ हो जाती है ऑलकॉट की, 1893 में इनकी डेथ होती है, बाद में चलकर 1897 में प्रेसिडेंट बनती है एनी बेसेंट। और 1893 में एनी बेसेंट ने थियोसोफिकल सोसाइटी को बेसिकली अपनाया था। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, ये इनके साथ कब जुड़ी थी थियोसोफिकल सोसाइटी के साथ एनी बेसेंट, 1893। और एक इंडियन थे जो थियोसोफिकल सोसाइटी को सपोर्ट करते थे, मदन मोहन मालवीय। बस इतना आपको याद रखना है, इससे ज़्यादा नहीं आपको यहाँ पर आएगा। और नेक्स्ट देखते हैं swami vivekananda, या फिर क्वेश्चन आ जाता है समटाइम्स रामाकृष्ण मिशन कौन लेकर आए थे, swami vivekananda. और इनका आपको रियल नेम भी पता होना चाहिए, नरेंद्र नाथ दत्त।
देखिए गाइस, मेरे अकॉर्डिंग ना तो ये रिफॉर्मिस्ट थे ना ये रिवाइवलिज्म में कंसीडर होते थे। क्यों? क्योंकि ये एक बैलेंस करके चलते थे। देखिए इनका मेन जो एम था रामकृष्ण मिशन का, ये जस्ट एक सोशल वेलफेयर का काम करना पसंद करते थे। और आज की डेट में भी रामकृष्ण मिशन जो है थर्टी फोर कंट्रीज़ में है, इवन पाकिस्तान में भी इसका हेडक्वार्टर है। अगर देखिए सोशल वेलफेयर के आप वर्क करोगे तो आप कहीं पर भी ये अपना हेडक्वार्टर ओपन कर सकते हो, कोई ऐसा दिक्कत नहीं है। और जो swami_vivekananda जी थे, इनकी एक स्पीच बहुत फेमस है 1893 में इन्होंने स्पीच दी थी शिकागो में, और इस स्पीच में इन्होंने कहा था should be a balance between spiritual and material life. मतलब अगर आप स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाना चाहते हैं जाइए, लेकिन आपको यहाँ पर मटेरियल लाइफ को भी साथ साथ लेकर चलना होगा। अब मतलब इनका कहने का मतलब मेन एम क्या था कि स्पिरिचुअलिटी में आप अच्छा करिए नो डाउट, लेकिन आपको पैसा भी कमाना है साथ साथ, उसके लिए भी आप सोचिए। अगर आप एक ही चीज़ के ऊपर कंसर्न रहेंगे तो वो गलत है, मतलब गलत नहीं कह कहा जा सकता है। जैसे एक चीज़ के ऊपर हम रहते हैं तो हमारी सोच वैसी सी हो जाती है। कर्मा में बिलीव करते थे और are religious are the true religious, ये बोलते थे कि सभी रिलीजियस सही हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा ये बिल्कुल भी नहीं कहते थे कि हिंदुइज्म को ही ये प्रमोट करते हो, हिंदुइज्म की फिलोसफी को लेकर आते हो। हाँ, मेनली ये हिंदुइज्म को मानते थे, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ये हिंदुइज्म को ही प्रमोट करते थे और सभी धर्म का विरोध करते थे, नहीं, ऐसा नहीं है। ये मानते थे कि सभी धर्म सही हैं, लेकिन मैं हिंदुइज्म को फॉलो करता हूँ। हालांकि हिंदुइज्म में भी कुछ चीज़ें इनको सही नहीं लगती थी, लाइक एज जैसे जो हमारा एक कास्टिज्म सिस्टम है, अनटचेबिलिटी, उसके एंगेज थे ये, और जो ब्राह्मण्स की जो डोमिनेंस थी उसके एंगेज थे। ब्राह्मण्स अपने आप को सुपीरियर समझते थे और इसके ये बिल्कुल भी फेवर में नहीं थे। और साथ साथ आपको याद रखना है कि इनका जो एक कंसर्न था रामकृष्ण मिशन जो इन्होंने चलाया था, ये चाहते थे कि सेटिस्फेक्शन लाइफ होनी चाहिए, मतलब लाइफ में सेटिस्फाइड होना ही चाहिए इंसान को, और जब तक इंसान सेटिस्फाइड नहीं होगा तब तक वो पब्लिक वेलफेयर का काम नहीं कर पाएगा, मतलब लोगों की भलाई के लिए सेवा भावना नहीं रख पाएगा। और साथ साथ आपको यहाँ पर याद रखना है, इनका एक मठ था जो बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, डायरेक्टली आ जाता है, बेलूर मठ, हावड़ा या फिर यहाँ बंगाल आप पढ़ लेना, 1871 में, ये 1871 में है। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं हम स्वामी दयानंद सरस्वती, ये रिवाइवलिस्ट थे। अब रिफॉर्म्स, जो रिफॉर्मिस्ट और रिवाइवलिस्ट में मेन डिफरेंस क्या होता था, रिफॉर्म्स जो प्रकृति के साथ चेंज होने वाली चीज़ें, मतलब समय के साथ साथ हम चेंज हो रहे हैं, लेकिन रिवाइवलिस्ट क्या चाहते थे कि नहीं, हमारा धर्म ही सुपीरियर है, हमारे धर्म में जो चीज़ें लिखी हुई हैं वो बिल्कुल सही है, हम उसी को ही फॉलो करेंगे। अब स्वामी दयानंद सरस्वती जी का ओरिजिनल नेम क्या था ये भी आपको बताना चाहिए, मूल शंकर तिवारी, मतलब ये एक ब्राह्मण फैमिली से थे।
गुजरात में इनका जन्म हुआ। अब ये क्या कहते थे, इनके द्वारा ही arya samaj लाया गया था। अच्छा, ये भी याद रखना, arya samaj कब आया था? 1875 में। पहले इसका हेडक्वार्टर बॉम्बे में था 1875 में, बाद में 1877 में इसका हेडक्वार्टर शिफ्ट कर दिया गया था लाहौर में। जो स्वामी दयानंद सरस्वती थे, इनके अकॉर्डिंग जो वेदास हैं वही बस ट्रू सोर्स है नॉलेज के, बाकी कुछ भी ऐसा नहीं है। और इनका एक मोटो था या एक स्लोगन था, go back to the Vedas, मतलब हमें वेदास कल्चर में वापस लौट जाना चाहिए। आज का जो ये हम चेंज देख रहे हैं और जो वेस्टर्न है जो हमारी कंप्लीट लाइफ को एक तरह से चेंज कर रहे हैं, र्यून कर रहे हैं, ये गलत है। हमें अपने जो लाइफस्टाइल है, जो वेदास वाला लाइफस्टाइल है, उसमें वापस लौट जाना चाहिए। और इन्होंने एक शुद्धि मूवमेंट चलाया था, उसके खैर काफ़ी लोग एंगेज में चले गए थे। शुद्धि मूवमेंट क्या था कि जो लोग फोर्सफुली कन्वर्ट हो गए हैं क्रिश्चियंस में, या फिर जिनको भला मतलब इस तरह से आप कह सकते हो कि फोर्सफुली कह सकते हो, या फिर लोगों ने कन्वर्ट करवाया होगा कन्विंस करके, उनको इन्होंने कहा कि शुद्धि मूवमेंट हमने चलाया, आप वापस ही हिंदुज़म में आ सकते हैं। क्रिश्चियंस और मुस्लिम्स जो कन्वर्ट कर चुके थे, जिनके एंसेस्टर्स हिंदूज थे, ठीक है जी। तो एक शुद्धि मूवमेंट ये लेकर आए थे। साथ साथ इन्होंने एक गौ <clears throat> रक्षा समिति भी ओपन करी थी, जिसको आप कह सकते हो काउ प्रोटेक्शन मूवमेंट चलाया था इन्होंने। अब इसके अगेंस्ट में क्रिश्चियंस और मुस्लिम आ गए थे, ये चाहते थे कि नहीं ये तो गलत है भाई, ऐसा होगा तो फिर एक भेदभाव होगा, क्योंकि आपको पता है जो हिंदूज़ हैं उसके लिए गायें एक तरह से मदर गोडेस हैं और बाकी धर्म ऐसा ये लेकर नहीं चलता। इवन सिख्स में भी बहुत ज़्यादा मान्यता है। अब कन्वर्जन के ये एंगेज है, है ना, तो मैंने आपको बताया शुद्धि मूवमेंट, तो कन्वर्जन के तो ये एंगेज होंगे ही होंगे, और साथ साथ ये आइडल वर्शिप के भी एंगेज्ड हैं। अब ये एक जो पॉइंट है, इसमें आपको कहीं ना कहीं सिमिलैरिटी देखने को मिल रही होगी ब्रह्म समाज में। ब्रह्म समाज जो लेकर आए थे हमारे राजा राममोहन राय, वो भी क्या कहते थे, आइडल वर्शिप नहीं होनी चाहिए। और साथ साथ ये क्या कहते थे कि जो भगवान है उसका कोई आकार नहीं है। स्वामी दयानंद सरस्वती भी एक ही बात को लेकर चलते थे कि आइडल वर्शिप नहीं होनी चाहिए, भगवान का कोई आकार नहीं है, मंदिर में ये जो भगवान है ये नहीं है, भगवान का कोई आकार ही नहीं है, भगवान हर जगह है, ठीक है। तो इसको लेकर ये चलते थे। और रिचुअल्स के ये एंगेज थे, जनरल रिचुअल्स जो परफॉर्म किए जाते थे ब्राह्मण्स के द्वारा उसके भी इंगेज थे, और ब्राह्मण्स का जो डोमिनेंस था उसके भी इंगेज थे ये। उसके बाद आपने याद रखना है, इनके बारे में हमें कंप्लीट नॉलेज मिलती है। एक बुक है सत्यार्थ प्रकाश, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है, ये हिंदी में लिखी गई थी। दो बुक और मैं आपको बता देता हूँ, वेदा भाष्य और एक है वेदा भाष्य भूमिका। ये तीन बुक्स हैं जो हमें कंप्लीट नॉलेज देती है arya samaj की। अब जो arya samaj है वो आ, मतलब स्वामी दयानंद सरस्वती कहते थे कि जो वर्ण सिस्टम है ये मेरिट के अकॉर्डिंग होना चाहिए, जैसे एक्चुअली में होना भी चाहिए। मतलब जो पढ़ लिख गया वो ब्राह्मण है, और जो प्रोटेक्ट कर रहा है वो क्षत्रिय है, जो व्यापार कर रहा है वो वैश्य है, और जो लेबर वर्क कर रहा है वो शूद्र है। तो एक मेरिट के अकॉर्डिंगली वर्ण सिस्टम होना चाहिए। ये कंसर्न था किसका? स्वामी दयानंद सरस्वती जी का। और पॉलीगैमी के एंगेज थे, मल्टीपल मैरिजेस जो मुस्लिम्स में होती थी उसके एंगेज थे, चाइल्ड मैरिज के एंगेज थे, सती प्रथा के एंगेज थे। और जो श्राद्ध होते हैं ना, जैसे जो मतलब मान लीजिए हिंदू धर्म में एक ये रिवाज है कि किसी की डेथ हो जाती है घर में तो श्राद्ध में पंडितों को भोजन खिलाया जाता है, तो उसके एंगेज भी थे ये, एनिमल सेक्रीफाइस के एंगेज थे। तो काफ़ी पॉइंट्स हैं जो हमें सिमिलर से लगते हैं, और लेकिन एक ही पॉइंट हमें लगता है कि ये सिर्फ और सिर्फ चाहते थे कि अपने धर्म में ही सब चीज़ें हैं, तो हमें कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। वेदास का जो एक कल्चर है वो सबसे अच्छा कल्चर है, उससे ऊपर कोई भी कल्चर इनको नहीं लगता था। अब इनकी डेथ के बाद यहाँ पर जो बेसिकली arya samaj है वो दो भागों में बढ़ जाता है। एक जो थोड़े से लिबरल्स होते हैं वो लाला लाजपत राय, यहाँ पर मैं बता रहा हूँ आपको लाला लाजपत राय जो चेंज आते हैं arya samaj में, उनको लिबरल्स कहा जाता है। और एक है थे लाला हंसराज, ये रिफॉर्मर्स थे arya samaj के। इन्होंने अपना एक अलग ग्रुप बनाया और इन्होंने ही ओपन किए थे डीएवी स्कूल। आज भी डीएवी स्कूल की काफ़ी ब्रांचेज हैं, हर बेसिकली हर सिटी में डीएवी स्कूल्स होता है। सबसे पहले ये लाहौर में आया था, ये याद रखना। दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल्स कहा जाता है इनको। और एक जो ऑर्थोडॉक्स विचारधारा से चलते थे, जो पहले से ही मतलब arya samaj की विचारधारा थी उससे चलते थे, उनका नाम है स्वामी श्रद्धानंद। इन्होंने गुरुकुल्स ओपन करवाए। अच्छा, क्वेश्चन आ जाता है समटाइम्स, फर्स्ट गुरुकुल कहाँ ओपन हुआ था? हरि हरिद्वार में, और ये जगह कहाँ पर है? कांगड़ी, कांगड़ी हरिद्वार। तो ये आपने arya samaj से बातें याद रखनी है। तो चलिए अब लास्ट हम देखेंगे वहाबी मूवमेंट। अब वहाबी मूवमेंट ये भी एक तरह का क्या है, रिवाइवलिज्म है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत क्वेश्चन आते हैं आपके। आज का जो I S I S system है ये एक तरह का मॉडर्न वहाबी मूवमेंट था, मतलब मॉडर्न वहाबी मूवमेंट है। ये वहाबी मूवमेंट से ही बेसिकली इंस्पायर्ड है आपका I S I S, जो आज की डेट में काफ़ी सक्रिय है ऑल ओवर द वर्ल्ड. और इसका अल्टीमेट एम क्या है कि इस्लामिज़म ही रहे पूरे वर्ल्ड में और बाकी कुछ भी कोई भी धर्म एग्जिस्ट करना ही नहीं चाहिए। अब चलिए वहाबी के ऊपर हम फोकस करते हैं। अब वहाबी मूवमेंट किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? वहाब इब्न अरबी, ये अरब से आया, बाद में चलकर ये इंडिया में भी आया। अब इंडिया में इसको कब स्टार्ट किया गया था? एटीन सेंचुरी के आसपास। और इंडिया में इसको कौन लेकर आया था, याद रखना, सैयद अहमद। मैं यहाँ पर आपको समझाता हूँ, सैयद अहमद ये इंडिया में लेकर आए थे और साथ में इनके थे शाह अब्दुल अजीज। अब एक ही बार क्वेश्चन आया हुआ है कि जो सैयद अहमद है, अच्छा मैंने आपको रिफॉर्मिस्ट में बताया था अलीगढ़ मूवमेंट, ये अलग है और ये अलग है। सैयद अहमद वो सर सैयद अहमद थे, ये सैयद अहमद है। ये कहाँ से थे, ये क्वेश्चन आया हुआ था SSC में, कई बार आपसे भी पूछ लिया जाए कहीं, रायबरेली। तो याद रखना सैयद अहमद कहाँ के थे, रायबरेली। और शाह अहमद अजीज, ये दो पर्सन थे जो वहाबी मूवमेंट को हमारे भारत में लेकर आए थे। मेन ऑब्जेक्टिव क्या था वहाबी मूवमेंट का? To reform Muslim community and establish Islamic state. जो मुस्लिम कम्युनिटी है उसमें रिफॉर्म आना चाहिए, मतलब ये चाहते थे कि जो अल्लाह की वॉइस है, जैसे कुरान बुक है, आप सब जानते हैं कुरान जो है वो अल्लाह की वॉइस है, और हदीस ये प्रॉफिट मोहम्मद की वॉइस है, मतलब प्रॉफिट मोहम्मद जी के द्वारा बातें लिखी गई हैं वो हदीस में, और कुरान में जो लिखी गई हैं वो अल्लाह, जो हमारे इस्लामिज़म को फॉलो करते हैं लोग, वो मान के चलते हैं कि कुरान में जो भी बातें हैं वो वॉइस ऑफ अल्लाह है, और हदीस में फिर बता रहा हूँ वॉइस ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद। तो हमें वापस चले जाना चाहिए जो हमारा कल्चर था, टू रिफॉर्म मुस्लिम कम्युनिटी, मतलब आज का जो मुस्लिम कम्युनिटी है उसको रिफॉर्म करें और बैक टू वही स्टेज पे चले जाएं जहाँ पर हमारे गॉड हुआ करते थे अल्लाह, और जो प्रॉफिट मोहम्मद का ईरा था उसमें हमें वापस चले जाना चाहिए, और एक इस्लामिक स्टेट स्टेज स्टेट को हमें इस्टेब्लिश करना चाहिए, मतलब हर जगह इस्लामिक स्टेट हो, और इनका मेन एम यही था। अब देखिए यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं कि जो इंडिया है यहाँ पर जो भी अन्य धर्म के लोग हैं उनको कन्वर्ट करवाया जाए, और कन्वर्ट करवाकर इस्लामिज़म को कबूल करवाया जाए। अगर कोई कन्वर्ट नहीं कर रहा तो उसको मार दिया जाए। अब इसको आप ऐसे समझिए, दर उल हरब, इसको कहा जाता था कि इंडिया में क्या है, दर उल हरब है, मतलब लैंड ऑफ नॉन बिलीवर्स, जो इस्लाम को नहीं मानते। लेकिन हमें इंडिया को और ऑल ओवर द वर्ल्ड जहाँ पे भी वहाबी मूवमेंट चल रहा था कि हमें दर उल हरब को हटाकर क्या लाना होगा, दर उल इस्लाम, लैंड ऑफ पीस, मतलब जहाँ पर भी इस्लाम आएगा वहाँ पर पीस आएगा। ये इनका मेन एम था, मेन ऑब्जेक्टिव यही था, और ये इंडिया में भी यही चाहते थे, जो मैंने आपको दो इम्पोर्टेंट ये पर्सन बताए। और उसके बाद यहाँ पर इनका ना रिवोल्ट होता है सबसे पहले सिखों के साथ। अब सिख यहाँ पर 1801 से लेकर 1839 तक बहुत ज़्यादा यहाँ पर स्ट्रॉन्ग एक तरह से टेरिटरी संभाले हुए थे अपनी। मैंने आपको एंग्लो सिख वार में समझाया था, यहाँ पर रूल कर रहे थे नाइनटीन, एटीन थर्टी नाइन तक रंजीत सिंह जी। और रंजीत सिंह के साथ इनके बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट चलते रहते थे वहाबी मूवमेंट्स वालों के। 1831 में इनका एक बैटल भी होता है, बैटल ऑफ बालाकोट। और इस बेला, बालाकोट की बैटल में जो वहाबी मूवमेंट वाले हैं इनको सप्रेस्ड कर दिया जाता है। और उसके बाद इनके गोरीला वार्स चलते रहते हैं वहाबी वालों के सिखों के साथ। अब कहीं ना कहीं जो सिख कम्युनिटी थी वो इनको सप्रेस्ड कर देती है। और उसके बाद जब ये सारा का सारा जो सिख का जो ये ईरा है ये ख़त्म हो जाता है 1849 के आसपास, जब मैंने आपको एंग्लो सिख वार में बताया था दलजीत सिंह जी एनेक्सेशन साइन कर देते हैं, तो यहाँ पर ब्रिटिश अपने आप को स्टैब्लिश करते हैं और ब्रिटिश भी इनको सप्रेस्ड कर देते हैं। तो वहाबीज़ यहाँ से वीक हो जाते हैं और वीक होने के बाद ये अपना जो बेसिकली बेस है वो स्टैब्लिश करते हैं पटना में। और पटना में इनका जो बेस है वो कौन इस्टेब्लिश करता है, ये नाम याद रखना, दो भाई हैं, इनायत, इनायत अली और विलायत अली। ये डायरेक्ट क्वेश्चन आया हुआ है कि जो वहाबी मूवमेंट है पंजाब में, इसका जब बिल्कुल बेस ख़त्म हो जाता है, जब ये सप्रेस्ड हो जाते हैं, तो ये पटना में शिफ्ट हो जाते हैं। और पटना में कौन शिफ्ट करता है, इनायत अली और विलायत अली। उसके बाद 1859 में मौलवी पीर अली, ये नाम आपको ऐसे ही याद रखने हैं, मौलवी पीर अली एंड मौलवी अहमदुल्ला, ये इसको लीड करते हैं। उसके बाद 1872 में यहाँ पर एक वहाबी लीडर होते हैं, वो ब्रिटिशर्स के एक लीडर को, मतलब ब्रिटिशर्स के एक पर्सन को मार देते हैं, मायो को मार देते हैं। और कौन मारते हैं, वहाबी लीडर शार अली। और ये भी याद रखना कहाँ मारते हैं, पोर्ट ब्लेयर में। उसके बाद 1868 में भी एक घटना होती है, ये भी याद रखना। अच्छा, यहाँ पर ये मैं आपको ऐसे समझाता हूँ, जैसे आपने स्कूल सिस्टम देखे होंगे, arya samaj के द्वारा डीएवी आया है ना, ऐसे ही जो वहाबी मूवमेंट है ये चाहते थे कि वहाबी मूवमेंट एक हमारा हमेशा के लिए रहना चाहिए, क्योंकि जो रिवाइवलिस्ट हैं ये मूवमेंट जितने भी हुए हैं ना ये अभी तक एग्जिस्ट करते हैं। रिफॉर्म्स क्या है कि एक पर्टिकुलर टाइम में चेंज आया, उसके बाद अगर लगा कि यहाँ पर भी चेंज आना चाहिए तो चेंज आ जाता था। तो ये रिफॉर्म्स, रिफॉर्मिस्ट होते थे, इनकी जो विचारधारा है वो एक टाइम के बाद आकर ख़त्म हो जाती थी, उसके बाद यहाँ पर दूसरा रिफॉर्म आ जाता था, मतलब चेंज होते रहते थे। लेकिन जो रिवाइवलिस्ट हैं ये इनकी जो एग्जिस्टेंस है आज भी बनी हुई है।
और आज भी आप देख रहे हो कि कहीं ना कहीं वहाबी मूवमेंट है, आईएसआईएस सक्रिय है, मॉडिफाइड वर्जन है वहाबी मूवमेंट का। और इन्होंने कहा कि अगर ऐसे हमें बनाए रखना है तो हमें स्कूल्स ओपन करने होंगे या फिर हमें ऐसे इंस्टीट्यूट ओपन करने होंगे जहाँ पर हम अपने लोगों को बताएं कि इस्लाम क्यों ज़रूरी है और सभी जो धर्म है उसको हमें कहीं ना कहीं कन्वर्ट करवाना होगा या अगर कोई नहीं मानेगा तो उसको ख़त्म करना होगा। तो इन्होंने 1868 में फॉर्म किया दर उल उलम। एक बार स्पेलिंग देख लेना, आई थिंक दर उल ऐसे हो सकती है, उलम, ठीक है। तो ये जो दर उल उलम क्या है, ये हाउस ऑफ नॉलेज है जहाँ पर बताया जाएगा कि इस्लाम क्या है और इस्लामिज़्म की इम्पोर्टेंस क्या है। और ये किसने ओपन करे थे 1868 में? कासिम ननोतवी। और एक पर्सन थे राशिद अहमद गंगोही। तो ये दो पर्सन के द्वारा लाया गया था दर उल उलम। और अ-, अभी मैं आपको एक बता देता हूँ, जब मैं ये टॉपिक पढ़ रहा था, अब जैसे आप, आपको पता लगेगा हनाफी स्कूल कहाँ है या हनाफी स्कूल क्या होते हैं। हनाफी स्कूल में बेसिकली मुस्लिम्स को, अ, बताया जाता है धर्म के बारे में, जो भी इस्लामिज़्म है उसके बारे में। ये इंडिया में आपको देखने को मिलेंगे। और केरला में जो स्कूल्स हैं उनको कहा जाता है शाफी स्कूल। और उसके बाद ज-, जाफरी स्कूल जो है ये भी इंडिया में ही आपको देखने को मिलेंगे, जाफरी स्कूल। अच्छा, इसमें डिफरेंस क्या है जाफरी स्कूल और हनाफिज और शा-, जो आपका शाफी स्कूल है, ये दोनों सुन्नी मुस्लिम्स के लिए हैं, और जो जाफरी स्कूल्स हैं ये शिया के लिए हैं। और मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, जो कुरान है वो है वॉइस ऑफ अल्लाह और हदीस है वो है वॉइस ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद। तो चलिए गाइस, आज के जो हमारा सेशन था वो यहीं तक था। पीडीएफ आपको मिल जाएगी हमारे Telegram Channel पर, और कोई भी आपका डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन हमें पोस्ट करिए और हम आपका जवाब वहीं देंगे। चलिए, थैंक यू सो मच।